My dear student, class third, मैं Reeta Mishra, आपकी हिंदी टीचर। तो हिंदी रीडर में चैप्टर वन का लास्ट टॉपिक हम आज आपको पढ़ाएंगे, उसके बारे में बताएंगे। तो चैप्टर वन का नाम क्या है, आगे बढ़ते जाएंगे। तो चलिए रीड करते हैं। हम भारत के नए सिपाही आगे बढ़ते जाएंगे, वक्त पड़ा तो अंगारों पर चलकर भी मुस्कराएंगे। चाहे जितना अंधकार हो या चढ़ाव हो या उतार हो, हिम्मत कभी न हारेंगे हम, हंसती सुबह बुलाएंगे। हमने कभी न झुकना सीखा, ना ही राह में रुकना सीखा, अपने घर में आने वाले दुश्मन को दहलाएंगे। यहाँ तक मैंने आपको पढ़ाया था। तो आगे का टॉपिक देखिए। सच है फूलों से हम कोमल, पर रखते तूफानी हलचल, मिले न हमको जब तक मंजिल, चैन नहीं हम पाएंगे। तो यहाँ पर कवि कवि ने कविता के माध्यम से बच्चों के उत्साह, उनके जोश और उनकी जिज्ञासा की भावना को बताते हुए कवि ने एक देश गीत लिखा। देश के बारे में ये गीत लिखा कि हम भारत के नए सिपाही हैं, आगे बढ़ते जाएंगे, वक्त पड़ा तो अंगारों पर, यानी कि समय अगर आया तो हम अंगारों यानी आग पर चलकर भी मुस्कुराएंगे। चाहे जितना अंधकार हो या चढ़ाव हो या उतार हो, यानी कि चाहे जितना अंधेरा हो या चढ़ाव हो या उतार हो, हम हिम्मत कभी ना हारेंगे, हम अपनी हिम्मत कभी नहीं हारेंगे और हंसती सुबह बुलाएंगे। तो हम क्या है कि हम अपना साहस कभी नहीं खोएंगे और हम हंसती सुबह बुलाएंगे। हमने कभी न झुकना सीखा, ना ही राह में रुकना सीखा, अपने घर में आने वाले दुश्मन को दहलाएंगे। यानी कि हमने ना कभी झुकना सीखा है और ना राह में रास्ते में रुकना सीखा है, और अपने घर में यानी कि अपने देश में आने वाले हर दुश्मन को हम दहला देंगे, डराएंगे। सच है फूलों से हम कोमल, पर रखते तूफानी हलचल। ये सच है कि फूलों से कोमल मुलायम हैं हम, छोटे हैं, पर रखते तूफानी हलचल यानी तूफानों सा तेज हलचल रखते हैं। मिले न हमको जब तक मंजिल, चैन नहीं हम पाएंगे। यानी कि हमको जब तक अपना लक्ष्य नहीं मिलेगा तब तक हम चैन नहीं लेंगे, आराम नहीं करेंगे और हम अपने देश के लिए आगे ही आगे अपना कदम बढ़ाते हुए जाएंगे। और वक्त समय अंगारों आग पर हिम्मत, अपनी ताकत, अपना साहस हम नहीं खोएँगे, दहलाएँगे यानी कि डराएँगे, तूफानी यानी कि तूफानों जैसा तेज। और जब तक हमको मिले न मंजिल, तब मंजिल यानी कि मेरा अपना लक्ष्य और चैन यानी कि हम आराम नहीं करेंगे। तो जब तक हमको अपनी मंजिल नहीं मिलेगी हम आराम नहीं करेंगे। तो बच्चों, आज आपका चैप्टर वन कंप्लीट हो गया है, बाकी का हम आपको कल बताएंगे। बाय, गुड डे।